और दोस्तों ये है Aquilaria मेलेकेंसिस वैरायटी का एक बड़ा सा पेड़, ये आप देख सकते हो। और भी पेड़ है इसमें, ये आप देख सकते हो, ये देख सकते हो। और दोस्तों इसमें इनोकुलेशन किया गया था, ये देखिए, यह है Aquilaria मेलेकेंसिस वैरायटी का पौधा। इसमें हार्डवुड बनना शुरू हो गया है, ये आप देख सकते हो। और दोस्तों ये देख सकते हो, ये है Aquilaria मेलेकेंसिस वैरायटी का पौधा। ये छोटा सा पौधा आप देख सकते हो।
आज दोस्तों बात करेंगे इस पेड़ के बारे में, जानेंगे बारीकी से, तो बने रहे हमारे साथ वीडियो में आखिर तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार हमारे YouTube channel Rahman enterprise nursery में। तो बात करते हैं Aquilaria के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, Aquilaria एक पेड़ है जो मेनली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। इससे जो agarwood या आप कह सकते हो, इससे जो ब्लैक वुड निकलता है वह बहुत ही सुगंधित होता है और दुनिया भर में हाई वैल्यू के लिए इस्तेमाल होता है। अब दोस्तों बात करते हैं Aquilaria की कुछ स्पीशीज़ के बारे में और सबसे अच्छा कौन सी स्पीशीज़ है या वैरायटी है। तो सबसे पहले बता दूं, Aquilaria की कई प्रजाति पाया जाता है दुनिया के अलग-अलग जगहों पे। Aquilaria या agarwood species mainly South East Asia में पाया जाता है, जैसे कि इंडिया, बांग्लादेश, भूटान, इंडोनेशिया और Malaysia, Myanmar, Nepal, Philippines, Thailand और वियतनाम। और दोस्तों आपको बता दूं, इंडिया में Aquilaria की कुछ में प्रमुख स्पीशीज़ या वैरायटीज़ पाया जाता है जो agarwood प्रोड्यूस करते हैं और ये वैरायटी मेनली इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में रीजन में पाए जाते हैं, जैसे कि Aquilaria मेलेकेंसिस। ये स्पीशी आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और मणिपुर की जंगलों में पाया जाता है। दूसरा वैरायटी Aquilaria एग्लोकोहा, ये भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है और agarwood प्रोड्यूस के लिए इम्पोर्टेंट है। तीसरा वैरायटी Aquilaria सिनेसिस, ये भी इंडिया में पाया जाता है लेकिन ये सबसे ज़्यादा चाइना में पाया जाता है। और दोस्तों वैरायटीज़ है जैसे कि Aquilaria खासियाना, Aquilaria क्रेस्ना, ऐसे कई सारे वैरायटीज़ हैं।
ये स्पीशीज़ agarwood या ऊद के लिए वैल्यूएबल है। और दोस्तों, सभी वैरायटीज़ में से सबसे ज़्यादा प्रीमियम agarwood या ब्लैकवुड Aquilaria मेलेकांसिस जो वैरायटी है उससे निकलता है। और दूसरी बात ये जो Aquilaria मेलेकांसिस वैरायटी है, ये नेचुरली वुड निकलने के लिए भी प्रसिद्ध है। इसको आर्टिफिशियली फंगस लगाने की ज़रूरत नहीं होता है, ये नेचुरली वुड निकलता है। और मार्केट में इस प्रजाति का वुड का सबसे ज़्यादा डिमांड है, तो इसलिए हमारा इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट का agarwood है वो बाहर देशों में सबसे ज़्यादा उसका कीमत मिलता है, सबसे ज़्यादा वैल्यू हमारा इंडिया का agarwood का है। अब दोस्तों बात करते हैं इस पेड़ से जो ब्लैक वुड ये निकलता है उसकी कीमत के बारे में। तो आपको बता दूं, एक के जी agarwood मार्केट में दस हज़ार से लेकर चार लाख तक वैल्यू मिलता है और उसका क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना कीमत मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपने सोचा है agarwood प्लांटेशन करने के बारे में, या आपके लिए आप ये आपके लिए बहुत ही एक अच्छा बात है। तो अगर आपने सोचा है agarwood प्लांटेशन करने के बारे में, लेकिन आपको पता नहीं कैसे agarwood क्यों लगाया जाता है, कैसे उसका खेती किया जाता है, कैसे प्लांटेशन किया जाता है, तो कोई चिंता की बात नहीं है दोस्तों। हम बहुत पहले से agarwood को agarwood के ऊपर काम कर रहे हैं काफ़ी सालों से, और हमने काफ़ी किसानों को agarwood लगा के प्लांटेशन करके दिया है और काफ़ी डिफ़िकल्ट एरियाज़ में, डिफ़िकल्ट क्लाइमेट्स में हमने agarwood को उगाया है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बेसिक सी चीज़ें बता देता हूँ। सबसे पहले बात करें climate की या तापमात्रा के बारे में, तो agarwood को पौधे को agarwood की पौधे को 10 डिग्री से लेकर 45 डिग्री तक जहाँ टेम्परेचर रहता है वह agarwood आसानी से हो जाता है। दूसरी बात, agarwood को agarwood की पौधे की फार्मिंग के लिए आपको एक उचित पीएच मालूम होना चाहिए, ज़रूरी है ये दोस्तों। आपकी मिट्टी का जो पीएच है ये आप ज़रूर मालूम कर लीजिए। agarwood की पौधे के लिए पीएच मूल्य सिक्स से लेकर सेवन पॉइंट फाइव के बीच में होना चाहिए। ये रेंज पौधे के बीच पौधे के अच्छे विकास और अच्छा उत्पादन के लिए ज़रूरी है। तीसरी बात, agarwood farming में पानी का सही मात्रा का पता करना भी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों अगर हम agarwood को agarwood को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होता है और बहुत कम से भी काम नहीं चलेगा। आप मान लो दोस्तों agarwood की जो पेड़ है उसकी नीचे पानी जमा नहीं रहना चाहिए और दोस्तों पानी ज़्यादा सूखना भी नहीं चाहिए, एक नमी रहना चाहिए, तब जाके बहुत ही अच्छा ग्रो होगा।
और दोस्तों चौथी बात, जब आप पौधा लगाओ तो एक पौधे से दूसरे पौधा तक की जो दूरी है, आप जो गैप मेंटेन करोगे वो कम से कम सेवन फीट होना चाहिए, ये ज़रूरी है। पांचवी बात दोस्तों, जब आप पौधा लगाओ तो अच्छी साइज़ का और अच्छी क्वालिटी, अच्छी वैरायटी का पौधा लगाओ, ना कि छोटा पौधा लगाओ। छोटा पौधा दोस्तों ज़्यादातर हर इलाके में प्लांटेशन नहीं कर सकते और ये प्लांटेशन के लिए तैयार भी नहीं होता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप तीन तीन फीट का ऊपर पौधा लगाइए। जिस पौधे का हाइट तीन फीट का ऊपर है उसको लगाइए। ये थोड़ा डिफ़िकल्ट अगर क्लाइमेट हुआ तो भी ये सर्वाइव कर जाएगा। आपकी पौधा मरने की चांसेस बहुत ही कम रहेगा और आपका प्लांटेशन सक्सेस रहेगा। तो दोस्तों ऐसा छोटा छोटा बातों पर आप ज़रूर ध्यान रखिए ताकि आपका पैसा बर्बाद ना हो, आपका प्लांटेशन सक्सेसफुल हो। तो दोस्तों अगर आपको और भी जानकारी चाहिए या आप agarwood प्लांटेशन करना चाहते हो या अगर आपकी जो क्लाइमेट क्लाइमेट है उसी हिसाब से आपको गाइड चाहिए तो हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट करिए या व्हाट्सएप पे मैसेज करिए। हमारा व्हाट्सअप नंबर और मोबाइल नंबर ये seven zero nine nine four four six three nine two ये है, आप इसमें हमें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो हमें हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और आ, मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।